nariyal और दूध की barfi बनाने के लिए ये 250 ग्राम nariyal का बुरादा मैंने लिया है, 1 litre फुल क्रीम दूध, 150 ग्राम चीनी मैंने ली है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 1 बड़ा चम्मच Tutti Frutti, 1 बड़ा चम्मच badam और kaju मैंने लिए हैं यहाँ पे बारीक कटे हुए, आप कोई भी ड्राई फ्रूट यूज़ कर सकते हैं। 1 बड़ा चम्मच देसी घी। सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे और जो भी कढ़ाई लें, मैं तो यहाँ पे नॉन स्टिक ले रही हूँ, आप भारी तले की कोई भी कढ़ाई ले सकते हैं। सबसे पहले दूध को हम गाढ़ा करेंगे और अब दूध को अच्छे से गाढ़ा करना है हमें, जब तक ये 1/4 ना रह जाए, यानी कि 1 litre दूध 250 ml ना रह जाए, तब तक हमें इसे चलाते हुए और पकाना है। तो मीडियम हीट के ऊपर इसको गाढ़ा करना है। और 1 litre दूध को पकाने के लिए लगभग 35 से 40 मिनट लगते हैं मीडियम हीट के ऊपर। और साइड में जो ये मलाई आती है इसको आप इस तरीके से खुरच के बीच में ही डालते रहें। देखिए दूध हमारा गाढ़ा हो गया है। अब इसमें डालेंगे हम चीनी। चीनी के साथ में ही डाल देंगे ये nariyal का बुरादा। अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस को मैंने इस स्टेज पे एकदम कम कर दिया है। साथ में डाल देंगे देसी घी 1 चम्मच, थोड़ी सी Tutti Frutti, थोड़े से बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट। अच्छे से 2 मिनट तक इसको कम आंच के ऊपर भूनना है। 2 मिनट तक कम आंच पे पकाने के बाद गैस को ऑफ कर देंगे। और कोई भी प्लेट या थाली ले लें, थोड़ा सा इसको ग्रीस कर लिया है मैंने, यहाँ पे थाली यूज़ कर रही हूँ मैं, इसमें निकाल लेंगे और अच्छे से फैला लेंगे, एकदम एकसार कर लें इसको। तो यहाँ पे मैं एक कटोरी की हेल्प से इसको प्लेन करने वाली हूँ। कोई भी कटोरी के बैक साइड से थोड़ा सा घी लगा लेंगे और हल्का सा घी लगा के इसको इस तरीके से और अच्छे से प्लेन करने के बाद में ऊपर से डाल देंगे बचे हुए ड्राई फ्रूट और Tutti Frutti. और ड्राई फ्रूट और Tutti Frutti डालने के बाद में हल्का सा इसको प्रेस कर दें ताकि अच्छे से ये भी सेट हो जाए। और अब इसको छोड़ देंगे 2 घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पे, ताकि अच्छे से हमारी barfi सेट हो जाए। आप चाहें तो फ्रिज में भी रख सकते हैं आधे घंटे के लिए। मैं 2 घंटे के लिए इसे ऐसे ही छोड़ रही हूँ। 2 घंटे हो चुके हैं, barfi को कट कर लेते हैं। कोई भी शेप आप जो पसंद करें वो काट सकते हैं। एक barfi मैं निकाल के दिखाती हूँ आपको।
ये देखिए कितनी अच्छी barfi बन के तैयार हुई है। तो सारी barfi निकाल के प्लेट में रख लेते हैं। लीजिए, तैयार हो गई है nariyal और दूध की barfi. एंजॉय करें।